स्टूडेंट्स बेटा आज हम करेंगे अपना कॉम्प्रिहेंशन पैसेज का सेकंड टाइप जो कैरी करता है सेवन मार्क्स अब आपने देखा था पिछले हमने जो किए थे एट मार्क्स वाले eight marks twelve marks seven marks इस तरह से ये कैरी करते हैं हमारे। और इसमें क्वेश्चन आंसर्स भी आते हैं। कई बार आपको इसके अंदर पैसेजेस दिए होते हैं जिनको कंप्लीट करना होता है। ट्रू फॉल्स आते हैं या वर्ड मीनिंग भी आ जाता है। कई बार हमको अपोजिट वर्ड्स भी लिखने होते हैं एंड कई बार उनका सेम वर्ड भी हमें मेंशन करना होता है। तो आज जो हम पैसेज करने जाएँगे, उस पैसेज को पहले हम पढ़ते हैं। किंग दुष्यंत के ऊपर है, आपने नाम भी सुना होगा। King Dushyant was tired and thirsty. Tired means थका हुआ था और बहुत ज़्यादा प्यासा था। He had been hunting in the forest all day. क्योंकि पहले जो राजा होते थे वो शिकार बहुत करते थे, तो उसने पूरा दिन जो है हंटिंग की थी फॉरेस्ट के अंदर, तो वो बहुत थक चुका था और बहुत प्यासा था। He looked around and saw a hut at some distance. जब वो चल रहा था तो थोड़ी दूर पर जाकर उसने एक हट को देखा। The hut had been made at a scenic spot. वहाँ पर कुछ अलग से स्पॉट्स थे। It presented a magnificent view, और जो एक बहुत ही मैजिकली एक व्यू प्रेजेंट कर रहे थे। Dushyant entered the hut. Dushyant उसके अंदर गया, हट के अंदर। There he saw Shakuntala. Dushyant और शकुंतला की स्टोरीज आप आगे भी पढ़ोगे, आप पढ़ना चाहो तो आप देख कहीं से स्टोरी बुक्स भी खरीदोगे तो वहाँ पर आपको पढ़ना पड़ेगा। तो वहाँ पर उसने जाकर शकुंतला को देखा, the daughter of the sage, जो एक ऋषि मुनि की बेटी थी। Shakuntala was very beautiful. Shakuntala बहुत सुंदर थी। The king fell head over heels in love with her. और उसे देखकर जो राजा दुष्यंत थे उनको उससे प्यार हो गया। बहुत सुंदर थी वो। With the blessings of the sage, ऋषि मुनि की ब्लेसिंग से, आशीर्वाद से Shakuntala and Dushyant got married. तो शकुंतला की दुष्यंत के साथ शादी हो गई। अब शकुंतला रानी हो गई और दुष्यंत जो क्योंकि राजा थे। Bharat was the name of the son that was born to them. और इन दोनों का जो बेटा हुआ उसका नाम भारत रखा गया था उनके बेटे का। Bharat was a gallant boy, बहुत ही पराक्रमी वीर और बहुत ही कहते हैं ना, वीर पुरुष था। When Bharat become the king, जब भारत राजा बना, he extended his kingdom on all sided. तो वीर तो था ही, वो बहुत ही पराक्रमी था, तो उसने अपना जो किंगडम था, राज्य जो था, उसको बहुत दूर दूर तक फैला दिया, मतलब कि, अ, अपने उसमें, अ, राज्य में इंक्लूड कर लिया। He conquered the whole of this country. उसने इस पूरी की पूरी जो कंट्री हमारी भारत है ना, जो भारत नाम है वो इसी से ही पड़ा था, क्योंकि उसने इस पूरी कंट्री को जीत लिया था और इसके ऊपर वो शासन करता था। The country was name Bharatvarsh, और उस टाइम पर कंट्री का नाम क्या था? Bharatvarsh, to honour this great king Bharat. इस ग्रेट किंग जो भारत थे उन्हीं के नाम को ऑनर देने के लिए इस कंट्री का नाम जो है भारतवर्ष रखा गया। This name will always remind us of this great and glorious king. और इसीलिए जब भी हम भारत नाम बोलते हैं अपने देश का, तो हम रिमाइंड करते हैं दुष्यंत और शकुंतला को, क्योंकि उन्हीं के बेटे की देन है जिन्होंने इतने सारे राज्यों को मिलाकर इस देश को बनाया। तो ग्लोरियस किंग तो थे ही वो। तो ये थी आज की हमारी छोटा सा एक पैसेज। अब हमने नीचे के जो क्वेश्चंस दिए गए हैं, गैप्स दिए गए हैं, उनको फिल करना है। King Dushyant has been hunting in the forest all day. पूरे दिन वो फॉरेस्ट में, अ, हंटिंग करते रहे, शिकार करते रहे। So he was tired and tired के साथ साथ क्या थे वो? Here it is thirsty. First line में ही दिया गया है, he was tired and thirsty. He saw a hut dash at a sun exports. तो, um, he saw a hut made at a sun spot. यहाँ पे पढ़ा था ना, made at a sun spot, second line में। There Dushyant and Dushyant saw Shakuntala who was very, क्या थी वो? Beautiful. Shakuntala, uh, in line third, last में शकुंतला फोर्थ लाइन में आ रहा है, was very beautiful. He fell in love with her immediately, fell head over heels in love. Their marriage was blessed by the, किसके, uh, blessings मिली थी उनको? सेज की, blessing of the sage. Fifth line में लास्ट में है। Shakuntala gave birth, क्योंकि उनका बेटा हुआ था ना, टू अ सन, सन को बर्थ की दिया था उन्होंने, तो Shakuntala gave birth to a son who was, who was named Bharat. उसका नाम क्या रखा गया था? Bharat. The country was named Bharatvarsha to honour the great king Bharat. तो इस तरह से ये फिलअप्स जो हैं ये आपको कंप्लीट करने हैं and every fill is containing 1 marks. तो इस तरह से हमारे ये कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस होते हैं। I hope you like it. Thank you students, have a good day.